नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel FM gyaan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video लाते हैं और कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीजें आपको सिखा सकें। आज के टॉपिक में हम बात करने वाले yes bank का एक छोटा सा एनालिसिस करूंगा यहाँ पर और सारे की पॉइंट आपके सामने रखूंगा कि आपको इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कितने लंबे रेस का घोड़ा है और कितना पेशेंस लेवल होना चाहिए, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें जल्दी जल्दी हम डिस्कस करेंगे और कोशिश करेंगे कि आपको भी एक पॉइंट ऑफ व्यू मिल सके कि yes bank में अब हमें क्या करना है। और आखिरी में हम कवर करेंगे जो हमारे एक कम्युनिटी मेंबर का यहाँ पर कमेंट आ रहा है कि yes bank डिविडेंड देगा कि नहीं देगा, क्योंकि 2019 तक 2010 से इन्होंने डिविडेंड दिया है अच्छा खासा, बट 2020 में जो बैंक की हालत थी उसकी वजह से डिविडेंड नहीं मिला था, तो क्या इस साल मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले तो मैं बात करना चाहूँगा कुछ yes bank के की पॉइंट्स पे, जिसमें अगर हम बात करें क्वार्टरली रिजल्ट के बारे में तो आपको ही पता है कि काफ़ी बड़ा निगेटिव लॉस यहाँ पर हमें देखने को मिला है प्रॉफिट अर्निंग में। अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर काफ़ी लोग इस चीज़ से यहाँ पर नज़रअंदाज कर रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा लेवल पे yes bank ने प्रोविजनिंग करी है, अदरवाइज yes bank loss में न दिखता, प्रॉफिट में दिखता और आने वाले क्वार्टर में हमें प्रॉफिट में दिखेगा। देखिए उस चीज़ को मैं यहाँ पर ठुकरा नहीं रहा हूँ। लगातार जब से अगर हम बात करें पिछले 4 क्वार्टर की, जब से नया कंस्ट्रक्शन हुआ है तब से पॉजिटिव रिजल्ट आ रहे हैं, काफ़ी सारी चीज़ें कवर हुई है। बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे तो yes bank ने काफ़ी रिकवर करा है, बट क्योंकि उनके पास बहुत सारा बैड लोन्स था उसमें पैसा चला गया जो प्रॉफिट आ रहा है। दूसरी चीज़ अगर आपको याद हो, आरबीआई ने जो उनको सप्लाई करी थी लगभग 50,000 के करीब, 50,000 करोड़ के करीब, वो भी उन्होंने टाइमली वापस कर दिया था। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको समझना होगा। अब यहाँ पर प्रोविजनिंग बड़े लेवल पे करी गई है तो बहुत सारे बैंक ने प्रोविजनिंग करी है और आपको भी समझना होगा जो टॉप मैनेजमेंट है, जो ऑफिशियल बॉडीज हैं, वो लोग अगर प्रोविजनिंग कर रहे हैं तो वो लोग कुछ ना कुछ आगे देख रहे होंगे कि आगे चल के हमें ये सारे लोन भी क्या दिक्कत दे सकते हैं बैंक को, इस वजह से प्रोविजनिंग होती है, ना कि इसलिए कि हम अपना क्वार्टरली रिजल्ट निगेटिव दिखा दें ताकि हमारा शेयर प्राइस डाउन हो और बाद में हम उसमें कुछ मैनिपुलेट कर सके। ये आपको बहुत ज़रूरी है समझना। तो यहाँ पर जो प्रोविजनिंग हुई है उसका असर देखने को मिलेगा। अब एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप ऐसे घोड़े पे सट्टा लगाते हैं जो ऑलरेडी दौड़ रहा है या ऐसे घोड़े पे लगाते हैं जो आने वाले टाइम में दौड़ सकता है? तो ज़्यादातर लोग सट्टा वहीं पर लगाते होंगे जो लगातार दौड़ रहा होगा, ना कि आने वाले टाइम में, क्योंकि वहाँ पर आपको नहीं पता है। बट यहाँ पर जो मैं अपने वीडियोस में कवर करता हूँ, हम यहाँ पर डेली बेसिस पे yes bank से इंपॉर्टेंट अपडेट को कवर करते हैं अपनी हर वीडियो में। तो अगर आप सारे अपडेट चाहते हैं और सही एनालिसिस के साथ चाहते हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं सारी चीज़ें सच बताता हूँ। ऐसा नहीं मैं बताता हूँ कि सीधे रॉकेट हो जाएगा, 300 के लेवल पे होगा, 400 के लेवल पे होगा, बहुत सारे लोग बता रहे हैं, बट वो चीज़ें अगर हो रही होती तो लगभग एक साल से आप लोग का भी पैसा लगा हुआ आपको देखने को मिलता। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ समझना होगा कि पैसा आपने लगाया हुआ है, देखिए एक मेंटालिटी होती है, चाहे मैं हूँ चाहे आप हो, अगर किसी का भी पैसा लगा हुआ और कोई दूसरा बंदा आके बोलता है कि तेरा पैसा ये डूब जाएगा तो उसको बुरा लगता है। लेकिन यहाँ पर हमें अपनी सच्चाई को एक्सेप्ट करना होगा, लॉजिकल चीज़ों को समझनी होगी।
अब यहाँ पर मेरा एनालिसिस जो कहता है आप एग्री कर सकते नहीं भी कर सकते, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा आपको क्या लगता है कि अभी कम से कम 2 क्वार्टर ये जो अभी ट्रेंड में जहां पर yes bank जिस सर्किट में घूम रहा है 13 से 14-15 के लेवल वहीं पर घूमेगा 2 क्वार्टर। और कम से कम 2 क्वार्टर मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी जो कोविड का इंपैक्ट पड़ने वाला है वो भी देखने को मिलेगा और 2 क्वार्टर में कई सारी लोन की रिकवरी देखने को मिलेगा। उसके बाद ही हमें पता चलेगा कि हाँ किस लेवल में yes bank आगे मूव करेगा। उसके हिसाब से फिर जब 18 का लेवल टूटेगा फिर आगे आप बड़ा टारगेट ले सकते हैं फ्यूचर में 25 का, 30 का, 40, 45, जिसके लिए कम से कम आपको 2 साल वेट करना होगा। और मैं मना नहीं कर रहा हूँ कि ये टारगेट पहुंचेगा नहीं, लेकिन आपको टाइम चाहिए होगा। अगर आप सोच रहे हैं 2 महीने में हो जाएगा, इस चक्कर में फिर से कल आप बाइंग कर लेते हैं तो वो चीज़ गलत होगी। यहाँ पर आपको लॉजिकल वे में समझना होगा, ये नहीं कि हमने 16 रुपये पे बाय करा है, 17 रुपये बाय करा है तो अब और एवरेज करने के लिए हम 12 पे या 13 पे बाय कर ले रहे हैं और फिर हम सोच रहे हैं एक ही महीने में हमें प्रॉफिट मिल जाएगा, तो वो चीज़ यहाँ पर नहीं होने वाली है। ये आपको थोड़ा सा पेशेंस बना के रखना होगा yes bank में, तभी आपको अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है। क्योंकि अभी जब तक लोन रिकवरी और कोविड वाली सिचुएशन नहीं सारी चीज़ें क्लियर हो रही तब तक yes bank इतने आसानी से नहीं टूटेगा। और मैं एक चीज़ आपसे और पूछना चाहता हूँ, बस छोटी सी चीज़, आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं। जिनको भी लग रहा है 40-50 पहुंचेगा, लेकिन अगर 1-2 महीने में पहुंचेगा तो मैं तो यही कह रहा हूँ ना कि 16, 17 या 18 के लेवल तक आने दीजिए। उसके बाद जिनके पास पेशेंस नहीं है वो लोग तब बाय करें, क्योंकि एक बार जब अपर सर्किट में वो जाने लगेगा या 18 का लेवल तोड़ेगा उसके बाद आप डेफिनेटली कह सकते हैं कि बहुत जल्दी ये अच्छा टारगेट दे सकता है। बट जब तक नहीं दे रहा है तब तक, और आप टाइम नहीं देना चाहते हैं तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करने के बजाय बहुत सारे शेयर ऐसे भी हैं जहां पर अगर आपने एक साल में जो भी अमाउंट yes bank में लगाया था एक अच्छा रिटर्न कमा सकते थे जो शॉर्ट पीरियड के लिए करना चाह रहे हैं। तो ये था एक छोटा सा एनालिसिस, बट लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप करना चाहते हैं तो बिल्कुल इन्वेस्टेड रहिए। मैं यहाँ पर सेल करने की जानकारी आपको नहीं दे रहा हूँ। और लास्ट चीज, जो लोग डिविडेंड के बारे में पूछ रहे हो तो डिविडेंड के लिए as per the Yes Bank अभी तक कोई भी न्यूज़ नहीं है, ना yes bank की तरफ से ना कहीं पर भी किसी भी वेबसाइट पे, मैंने पूरी तरह से चेक कर लिया। तो चांसेस जो हैं यहाँ पर, ऐसा नहीं है मैं कह रहा हूँ कि मैंने चेक कर लिया इस वजह से नहीं मिलेगा, बट चांसेस जो हैं इस साल भी डिविडेंड नहीं मिलने वाला है क्योंकि बैंक की जो हालत है। इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you.